ना कौनो हाट ना बजरिया से होला, उमरिया के रोग ह नजरिए से होला। नमस्कार भाइयों, आज के calendar क्लास में हम लोग वो चीज़ पढ़ने जा रहे हैं कि जो एग्जाम में बार बार पूछता है और बिना कोड याद किए, बिना कोई चीज़ को रटे रटाए एकदम चंद सेकंडों में कैसे क्वेश्चन बनाना है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। क्योंकि पिछला जो क्लास है उसमें थ्योरी के बारे में पढ़ चुके हैं, जो थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चन होता है उसको हम लोग बनाए हैं। और आज में के क्लास में बिना थ्योरी पढ़े कैसे क्वेश्चन बनाएंगे और जो क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछता है उसको हम लोग बनाने चल रहे हैं। और जिन भाई को मेरा वीडियो पसंद आए वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। देखिए लिखा है दो जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को गुरुवार था। क्या लिखा है? दो जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को गुरुवार था, तो बताएं पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को कौन सा दिन था। ये सब क्वेश्चन बार बार पूछता है। इसको हम लोग क्या करेंगे, पहले निकालेंगे इसके बीच में कितना दिन है। तो दिन निकालने के लिए अगर यहाँ पर दो को लेंगे तो पंद्रह को छोड़ेंगे और पंद्रह को लेंगे तो दो को छोड़ेंगे, किसी एक को छोड़ेंगे एक को लेंगे। तो यहाँ हम दो छोड़ रहे हैं। तो जनवरी कितने दिन का होता है ये बता चुके हैं। जो जनवरी होता है इकतीस दिन का होता है, तो उसमें से दो निकाल दीजिए, कितना बच गया, एकदम आसान भाषा में बताएंगे, उनतीस दिन प्लस कर दीजिए। फरवरी जो होता है आपका कितना दिन का होगा, अगर लीप ईयर रहे तब होगा उनतीस दिन का, और लीप ईयर नहीं है तब होगा अट्ठाईस दिन का। यहाँ पर पंचानवे जो है आपका चार से नहीं कट रहा है, इसलिए ये लीप ईयर नहीं है, इसलिए ये फरवरी कितना दिन का होगा, अट्ठाईस दिन का, प्लस कर दीजिए। मार्च को ले लीजिए पंद्रह दिन। क्यों पंद्रह दिन लेंगे, अगर दो छोड़ेंगे तो इधर पंद्रह दिन पूरा लेंगे, अगर इधर से चौदह दिन लेंगे तो इधर दो पूरा लेंगे। एक बार फिर से समझिए, लिखा है दो जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को गुरुवार था, तो बताएं पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को कौन सा दिन था। तो लिखिए दो छोड़ देंगे, जनवरी में उनतीस दिन हो गया मेरा, फरवरी लीप ईयर नहीं है तो अट्ठाईस दिन का हो गया, मार्च में पंद्रह दिन का हो गया। ये तीनों को ऐड कर देंगे, आठ पाँच आठ तेरह, तेरह सात तेरह और नौ कितना हो गया बाईस, तेरह नौ कितना हो गया बाईस, बाईस के दो हारसिन दो, दो एक तीन, तीन दो पाँच, पाँच दो सात, और इस अब क्या करेंगे, सप्ताह में सात दिन होता है, इसलिए इसमें क्या करेंगे, सात से भाग दे देंगे और शेष जो बचेगा इस सात से भाग देंगे तो शेष कितना आ रहा है, दो आ रहा है। इसलिए मेरा जो दिन होगा गुरुवार के दो दिन बाद होगा। तो गुरुवार के दो दिन बाद क्या आएगा, गुरुवार के बाद दो दिन बाद शुक्रवार, शनिवार, इसलिए आंसर क्या हो गया, शनिवार। फिर से एक बार समझिए, लिखा है दो जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को गुरुवार था, तो बताएं पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को कौन सा दिन था। तो क्या बोले, या दो को लेंगे तो पंद्रह को छोड़ देंगे, पंद्रह को लेंगे तो दो को छोड़ेंगे। एकदम आसान भाषा में आराम आराम से समझना है। तो जनवरी इकतीस दिन का होता है, दो दिन उसमें से छोड़ दिए, उनतीस दिन हो गया। फरवरी अट्ठाईस दिन क्यों ले लिए, क्योंकि लीप ईयर नहीं, इसलिए अट्ठाईस दिन ले लिए और इधर से पंद्रह दिन ले लिए। इस तीनों को ऐड कर दिए तो कितना आ गया, बहत्तर आ गया। सप्ताह में सात दिन होता है इसलिए सात से भाग दे दिए तो दो शेष आ गया। जो दो जो शेष आएगा वही आपका दिन होगा इस दिन के बाद। तो इसलिए मेरा जो दिन होगा पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पंचानवे, वो गुरुवार के दो दिन बाद होगा। तो गुरुवार के दो दिन बाद मेरा कौन सा दिन आ रहा है, शनिवार। जिन भाई को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में वो क्वेश्चन कलेक्शन करके लाए हैं जो एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। और जो भाई मेरा थ्योरी नहीं पढ़े हैं उस उसको डिस, इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए हैं, पार्ट वन इस कैलेंडर के जरूर देख लीजिएगा। देखिए दो नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, इक्कीस अगस्त सोमवार है, इक्कीस अगस्त सोमवार है, यह एक लीप वर्ष है। तीन वर्ष बाद इस तारीख को कौन सा दिन होगा, मतलब तीन वर्ष बाद इक्कीस तारीख को कौन सा दिन होगा। लीप ईयर का मतलब हो गया कहने का कि फरवरी जो होगा उस साल का उनतीस दिन का होगा, ठीक। तो यहाँ तो फरवरी का कहीं जिक्र नहीं है, डायरेक्ट अगस्त से चालू किया है, तो इसमें लीप ईयर नहीं लिया जाएगा। क्वेश्चन आपको गड़बड़ाने के लिए लिख दिया है कि आप लीप ईयर लीजिएगा तो आपका आंसर गलत आएगा। देखिए लिखा है इक्कीस अगस्त सोमवार है, अगर यही लिखता कि इक्कीस जनवरी सोमवार है तब लीप ईयर का वैल्यू रहता, लेकिन इक्कीस अगस्त से चालू कर दिया इसलिए लीप ईयर का वैल्यू नहीं है। तो क्या करेंगे, जैसे इक्कीस अगस्त सोमवार है तो अब एक तीन साल बाद तो तीन दिन बाद, तो इक्कीस अगस्त सोमवार है तो सोमवार के तीन, तीन वर्ष बाद, अगर एक वर्ष बाद कहे तो एक दिन बढ़ा दिया जाएगा, मंगलवार हो जाएगा। दो वर्ष बाद कहे तो दो दिन बढ़ा दिया जाएगा, तीन वर्ष बाद कहा तो तीन दिन बढ़ा दिया जाए। तो इसलिए अभीष्ट दिन जो मेरा आएगा, अभीष्ट दिन वो सोमवार से तीन दिन बाद वाला दिन आएगा। तो सोमवार से तीन दिन बाद कौन सा दिन आता है, मंगल, बुध, बृहस्पतिवार, यानी कि गुरुवार आ जाएगा मेरा।
फिर से एक बार समझिए, लिखा है 21 अगस्त सोमवार है, यह एक लीप वर्ष है। यह लीप वर्ष लिख दिया आपको गड़बड़ाने के लिए, इसका कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि 21 अगस्त से चालू हो रहा है, 21 अगस्त से चालू हो रहा है तो इसमें लीप वर्ष नहीं आएगा। यह जनवरी से चालू किया होता या 21 फरवरी से चालू किया होता तो आपका फरवरी में 29 तारीख आता तो लीप वर्ष गिना जाता, इसमें नहीं गिना जाएगा। तो तीन वर्ष बाद क्या होगा, एक वर्ष बाद पूछता तो एक दिन बाद, दो वर्ष बाद पूछता तो दो दिन बाद, तीन वर्ष बाद पूछा इसलिए तीन दिन बाद मेरा गुरुवार आंसर होगा। तीसरा क्वेश्चन देखिए, लिखा है बारह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को शनिवार था। क्या लिखा है, बारह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को शनिवार था, तो बारह जनवरी उन्नीस सौ उनासी को कौन सा दिन था, कौन सा दिन था? तो एक साल पहले का पूछ रहा है अगर, लेकिन ये क्या है, उन्नीस सौ अस्सी आपका लीप वर्ष है, लेकिन लीप वर्ष में आप फरवरी क्रॉस नहीं किया है उनतीस फरवरी, इसलिए इसको लीप वर्ष नहीं माना जाएगा। अगर पूछे 12 जनवरी उन्नीस सौ अस्सी सोमवार है तो 12 जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी कौन सा दिन होगा, तो उसमें लीप ईयर क्रॉस करेगा तो दो दिन बढ़ा दिया जाएगा, और एक दिन लीप ईयर नहीं क्रॉस करे तो एक दिन बढ़ाया जाएगा। लेकिन अगर फिर बैक में पूछे एक साल तो एक दिन पहले आ जा रहा, आ जाना है। तो शनिवार था तो 12 जनवरी उन्नीस सौ उनासी मतलब एक साल पहले कौन सा दिन होगा, तो शुक्रवार होगा। एक साल पहले कौन सा दिन था, तो शुक्रवार। ठीक, एक बार फिर इसको समझिए, 12 जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को शनिवार था तो 12 जनवरी उन्नीस सौ उनासी को कौन सा दिन था, तो एक साल पहले का पूछ रहा है, यहाँ पर लीप ईयर क्रॉस नहीं किया इसलिए एक साल पहले का लिख देंगे, एक साल पहले एक दिन पहले, शनिवार से एक दिन पहले शुक्रवार। जो भी भाई मैंने बेसिक नहीं पढ़े हैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिए हैं पार्ट वन का, जरूर पढ़ लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन बताने जा रहे हैं। देखिए चार नंबर क्वेश्चन क्या लिखा है, चार नंबर लिखा है यदि परसों शनिवार है तो कल से तीन दिन पहले कौन सा दिन था। परसों जो होता है कितना दिन का होता है, परसों जैसे कल परसों दो दिन का प्लस कर देना है। कल कितने दिन का होता है, कल एक दिन का होता है तो एक प्लस कर देना है, और तीन दिन पहले तो तीन प्लस कर देना है, और सबको ऐड कर दीजिए, तीन तीन छः बटा सात, ठीक, देखिए फिर से समझिए, लिखा है यदि परसों शनिवार है तो परसों कितना दिन का हुआ मेरा, दो दिन का हुआ। तो कल से जो जो बोल रहा है उसको लिख दीजिए, परसों, कल, तीन दिन। ठीक, परसों के लिए दो दिन लिख दिए, कल के लिए एक दिन लिख दिए, तीन दिन के लिए तीन दिन लिख दिए और इन तीनों को ऐड कर दिए। और इसमें मेन काम है सात से भाग देना, क्योंकि सप्ताह में कितना दिन होता है, सात दिन होता है, तो सात से भाग दे दिए छः बाई सात, तो छः बाई सात कर दिए तो छः मेरा क्या आ गया, शेष आ गया। तो यहाँ था पूछ रहा है, था पूछ दिया मतलब पहले पूछ दिया, शनिवार से छः दिन पहले कौन सा दिन था, छः आ गया मतलब पहले पूछ रहा है, था लिखने का मतलब पहले, है मतलब बाद में, तो शनिवार से छः दिन पहले कौन सा दिन था, रविवार हो जाएगा। ठीक, ऐसा ही बनाना है। छः शेष आ गया तो शनिवार से छः दिन पहले कौन सा दिन था, रविवार था। अब देखिए पांच नंबर क्वेश्चन, यदि एक मई 2000 को मंगलवार था तो 31 जुलाई 2000 को कौन सा दिन था। क्या बताए हैं, अगर इसको लेंगे एक को तो इसको छोड़ देंगे, और इस एक इकतीस को लेंगे तो एक को छोड़ देंगे। तो मई मेरा कितना दिन का होता है, इकतीस दिन का होता है, तो एक छोड़ देंगे तो कितना बच गया, तीस प्लस। जून मेरा कितना दिन का होता है, तीस दिन का होता है, तो तीस प्लस, इसमें एक छोड़े हैं तो ये पूरा ले लेंगे इकतीस, इकतीस बराबर इक्यानवे बटा सात, अब भाग दे दिए तो जीरो आ गया। इस क्वेश्चन का लाने का मेन मकसद था कि जीरो आएगा तो क्या करेंगे। ठीक, देखिए जब शेष जीरो आ जाएगा तो क्या होगा, सेम डे होगा। जब शेष जीरो आएगा तो क्या होगा, सेम डे होगा। मंगलवार था तो कौन सा दिन होगा, मंगलवार होगा। अगर एक आता तो क्या होता, मंगलवार के एक दिन बाद वाला दिन। शेष दो आता तो मंगलवार के दो दिन बाद वाला दिन, तीन आता तो मंगलवार के तीन दिन बाद वाला दिन। लेकिन अगर जीरो आ जाए तो मंगलवार है तो मंगलवार होगा, बुधवार है तो बुधवार होगा। क्वेश्चन नंबर छः देखिए, जिन भाई को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और पार्ट वन इसका हम डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, उसको जरूर देखिएगा। देखिए क्या लिखा है छः नंबर, दो जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पंचानवे तक, देखिए यही मेन वर्ड है तक, अगर तक ले लिया तो पूरा को जोड़ना है, और बीच लिख दे तो इस दो को और पंद्रह को छोड़ देना है, और तक लिख दे तो पूरा को जोड़ना है। दो जनवरी तो दो ले लीजिए, जनवरी में हो गया तीस दिन प्लस फरवरी लीप ईयर नहीं है तो फरवरी आपका अट्ठाईस दिन का हो गया, प्लस पंद्रह का पंद्रह लिख देंगे, आठ पाँच तेरह के तीन हासिल एक हो गया, एक एक दो दो चार तीन सात हो गया, तिहत्तर दिन होगा। ऑप्शन आपको बहुत मिस्टेक करेगा, यहाँ तक लिखा है मतलब पूरा को ऐड करना है, अगर बीच लिखे तो दो को पंद्रह को छोड़ देना है तो इकहत्तर दिन आए आएगा, ठीक। अगर यहीं पर आपका बीच लिख दे बीच, तो क्या करेंगे, दो को और पंद्रह को छोड़ देंगे। जिन भाई को वीडियो पसंद आया है वो मेरा चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। धन्यवाद।